Hey guys, welcome to our channel. तो दोस्तों फाइनली OnePlus Nord three के बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन यहाँ पे निकल के आ चुका है, लेकिन OnePlus Nord two आजकल ना काफ़ी ज़्यादा चर्चे के अंदर है मार्केट में। दोस्तों यहाँ पे ऑलरेडी दो smartphone OnePlus Nord two का ब्लास्ट हो चुका है और जो दूसरा स्मार्टफोन ब्लास्ट हुआ है ना एक एडवोकेट का है जिसका नाम है गौरव गुलाटी, और जिन्होंने मतलब ब्लास्ट के बारे में हर एक चीज़ डिटेल में ट्विटर के ऊपर शेयर कर दिया है। इस ब्लास्ट के बारे में जो OnePlus की तरफ से स्टेटमेंट निकल के आ चुका है ना, देखने से तो यही लग रहा है कुछ ऐसा सीरियस नहीं है OnePlus। Police ही इसको इन्वेस्टिगेट करेंगे एंड आफ्टर that देखा जाएगा कि ये जो न्यूज़ निकल के आ चुका है ये फेक है या फिर रियल है। बाकी दोस्तों गौरव गुलाटी की तरफ से जो ब्लास्ट के बारे में इंफॉर्मेशन निकल के आ चुका है ना, ये बिल्कुल ही फेक नहीं है। ये इन्फॉर्मेशन जो निकल के आ चुका है हंड्रेड परसेंट रियल है और मुझे यहाँ तक लगता है इन्वेस्टिगेशन तक तो वेट करना ही होगा। एंड OnePlus को जो है ना जल्द से जल्द OnePlus Nord two जितने भी कंज्यूमर के पास अवेलेबल है इन सभी को कलेक्ट कर लेना है एंड OnePlus Nord two का जो सेल है ना इसको भी रोक देना चाहिए जल्द से जल्द। बाकी यहाँ पे दोस्तों आप लोगों को क्या लगता है इस चीज़ के बारे में नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर से बताना। दोस्तों ऐसा ही कुछ हुआ था सैमसंग के साथ भी, जैसा OnePlus Nord two blast हो रहा है ना, सैमसंग नोट सेवन भी ब्लास्ट हुआ था, लेकिन सैमसंग ने सबसे पहले सोचा था सेफ्टी के बारे में और सैमसंग नोट सेवन का मैन्युफैक्चरिंग कर दिया था बंद एंड दोस्तों डिसकंटिन्यू करके नोट एट को किया था लॉन्च। अगर दोस्तों नोट टू के साथ भी सेम ऐसा ही होता है, डिसकंटिन्यू करना पड़ता है, तो दोस्तों डेफिनेटली काफ़ी स्ट्रॉन्ग चांस बन जाता है कि हम लोगों को जो है OnePlus Nord three देखने को मिल जाएगा। इसीलिए ही OnePlus Nord three के बारे में काफ़ी कुछ इन्फॉर्मेशन, leaks, रूमर्स निकल के आ चुका है, जिसके बारे में हम आगे इसी वीडियो के अंदर बातें करेंगे। दोस्तों अगर अभी तक चैनल को Subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ Subscribe ज़रूर से कर देना और एक छोटा सा रिक्वेस्ट रहेगा, वीडियो पसंद आए तो लाइक भी कर लेना एक। तो स्टार्ट करें, let's get into this video. So यहाँ पे दोस्तों सबसे पहले तो बात कर लेते हैं OnePlus Nord three के बारे में। Guys OnePlus Nord three के बारे में हर दिन कुछ ना कुछ इन्फॉर्मेशन निकल के आ रहे हैं, लेकिन उन सभी स्पेसिफिकेशन, इन्फॉर्मेशन, leaks, रूमर्स के बारे में अभी तक कोई भी ऐसा ठोस इन्फॉर्मेशन नहीं मिला है। सोर्स के बारे में अभी तक पता नहीं चला है एंड Official Information के बारे में तो छोड़ ही दो। तो यहाँ पे हम लोग एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि जो कुछ information OnePlus Nord three के बारे में निकल के आ चुका है ना, सब कुछ एक्सपेक्टेड है, सब कुछ एक्सपेक्टेड फीचर स्पेसिफिकेशन यहाँ पे निकल के आ रहा है। और मेरा जो एक्सपेक्टेशन है ना OnePlus Nord three के बारे में, हम लोगों को सेम सिमिलर जो है डिस्प्ले देखने को मिल जाएगा फ्लूइड एमोलेड के साथ, one twenty hertz refresh rate, full H D plus super AMOLED display, जहाँ पे हम लोगों को जो है एक पंच होल कटआउट देखने को मिल जाएगा। सेम डिस्प्ले होने वाला है, सेम यहाँ पे हम लोगों को जो है कैमरा सेटअप देखने को मिल जाएगा। फिफ्टी मेगापिक्सल का कैमरा होने वाला है custom Sony I M X seven six six के साथ। बाकी यहाँ पे हम लोगों को जो है प्रोसेसर देखने को मिल सकता है, ये थोड़ा सा अपग्रेड हो सकता है। जो OnePlus Nord two था उसके अंदर हम लोगों को दिया गया था MediaTek की तरफ से डायमेंसिटी ट्वेल्व हंड्रेड जी का चिपसेट, जो कि एक फाइव जी चिपसेट है और साथ ही साथ ये गेमिंग चिपसेट है। काफ़ी पावरफुल चिपसेट था MediaTek की तरफ से, इसको क्लेम किया गया है ये एक फ्लैगशिप कैटेगरी का चिपसेट है। गाइस अब की बार जो है OnePlus Nord three अगर लॉन्च होता है तो हम लोगों को देखने को मिल सकता है MediaTek Dimensity thirteen hundred T का चिपसेट, जिसके अंदर भी फाइव जी का कनेक्टिविटी देखने को मिल जाएगा। काफ़ी बेहतरीन चिपसेट है मीडियाटेक की तरफ से, ये भी एक फ्लैगशिप कैटेगरी का चिपसेट होने वाला है। बाकी यहाँ पे five thousand two hundred M H तक battery, sixty seven watt fast charging and दोस्तों ब्लास्ट नहीं होने वाला है अब की बार अगर OnePlus Nord three launch होता है तो। सो गाइस यही कुछ फीचर और स्पेसिफिकेशन एक्सपेक्टेड है, यहाँ पे कंफर्म कुछ भी नहीं है। बाकी दोस्तों यहाँ पे हम लोगों को जो है Official Information के लिए इंतज़ार डेफिनेटली करना पड़ेगा। OnePlus Nord three के बारे में यहाँ पे कुछ कुछ चीज़ें एक्सपेक्टेड जो निकल के आ चुका है ना, हो सकता है कि हाँ यही कुछ हम लोगों को जो है Nord three के अंदर देखने को मिल जाए। दोस्तों यही कुछ था OnePlus Nord three के बारे में। आप लोगों को क्या लगता है नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर से मुझे बताना। आज के लिए बस इतना ही, मैं आपसे मिलता हूँ किसी नेक्स्ट और एक्साइटिंग वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।